नमस्कार, City Web में आप सभी का स्वागत है। मैं प्रीति चंद्रा एक बार फिर हाजिर हूं सहारनपुर बुलेटिन की बड़ी खबरों के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर से। गोलियों की ताबड़तोड़ फायरिंग से गूंजा जिवाला का जंगल। बीती रात्रि जिवाला के जंगल में थाने फतेहपुर प्रभारी व उनकी पुलिस टीम का बदमाशों से आमना सामना हुआ। इस दौरान पुलिस व बदमाशों के बीच जबरदस्त मुठभेड़ हुई। इस दौरान बदमाशों ने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस टीम ने चारों तरफ से घेराबंदी कर काफी मशक्कत के बाद तीनों अभियुक्तों शमीम पुत्र अजीज, हुसैन पुत्र फयाज, सलमान पुत्र इनाम को स्कॉर्पियो गाड़ी, बाइक व दो देसी तमंचे, चार जिंदा कारतूस व अवैध असला सहित गिरफ्तार कर जेल भेजा। हेडपंप प्रकरण मामले में आया नया रुख, नल को कुछ ही दूरी पर किया गया हस्तांतरित। दुकानदार संचालकों के दुकानदारी में बाधा बना हुआ था नल। जहां पहले हेडपंप प्रकरण मामले में सियासी जंग छिड़ गई थी, वहीं अब ये मामला ठंडा हो गया है। जिलाधिकारी अखिलेश सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि अब इस नल को दूसरे स्थान पर कुछ ही दूरी पर हस्तांतरित किया जा रहा है, जिससे वहां की स्थिति सामान्य है। देखिए इस दौरान पत्रकारों को जानकारी देते हुए क्या बोले जिलाधिकारी अखिलेश सिंह, वो भी सुनिए।
पर वो नल एक दुकान के ठीक सामने था, जिससे दुकान के संचालन में थोड़ी सी दिक्कत थी। तो कुछ स्थानीय लोगों की मांग पर जो स्थानीय प्रशासन है उसने उसको शिफ्ट करने का जो है निर्णय किया है। तो अभी जो वहाँ पर दुकान संचालन में कठिनाई को देखते हुए वहाँ से नल को निकाल दिया गया है और समीप ही मुश्किल से 6-7 मीटर दूर पर ही उसको हम लोग स्थापित कराने की कार्रवाई करा रहे हैं। आज उसको हम लोग स्थापित कराने की कार्रवाई प्रारंभ करा देंगे। तो इस तरह कोई मतलब उसमें नल को निकलने से जन सामान्य को कोई परेशानी नहीं है। केवल कुछ लोगों ने इसको एक अपना प्रतिष्ठा का प्रश्न बनाया था जो कि ठीक नहीं है, और अब इसको अब लेकर कोई फिलहाल वहाँ पर कोई विवाद की स्थिति नहीं है।
सर, किसी लोगों पे किसी पे कोई कार्रवाई हुई है क्या इस चीज़ को लेकर?
नहीं, कार्रवाई कोई नहीं हुई है, केवल निरोधात्मक कार्रवाई और जो है कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए वहाँ थोड़ा सा एक आध दिन के लिए फोर्स लगाई गई थी। वो भी अब हम लोग जो है अब चूँकि स्थिति सामान्य है इसलिए अब हम लोग भी फोर्स को भी वहाँ से जो है हटाने की कार्रवाई करेंगे।
सर, जिस तरह से सियासी प्रकरण है, पार्टी कह रही है कि वहीं पर नल का जो जहाँ से हटाया गया था वहीं पर लगाना चाहिए, दूसरे लोग मना कर रहे हैं, क्या उनकी सहमति बनाए कुछ इस तरह से?
नहीं, मैंने ये कहा कि जब नल, देखिए ऐसा है कि नल जब वहाँ पर नल के लगे रहने से कुछ दुकानदारों की रोजी रोटी पर संकट था, दुकान के जो है संचालन में दिक्कत थी, इसको देखते हुए नल वहाँ से जो है शिफ्ट किया गया है। शिफ्ट भी केवल 5-6 मीटर किया गया है, तो इससे जन सामान्य को कोई दिक्कत नहीं है।
तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं। अब विवाद, मैंने फिर कहा कि उसको कुछ लोगों ने अपना प्रतिष्ठा का प्रश्न बनाया था, पर स्थानीय प्रशासन ने सब लोगों से वार्ता करके समझा बुझाकर अब उसको शांत करा दिया है।
सहारनपुर पुलिस के हाथ लगे नशे के 4 सौदागर, कब्जे से बरामद हुई लाखों रुपए की स्मैक। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा चलाए जा रहे जनपद में नशे के तस्करों के विरुद्ध धरपकड़ अभियान के तहत थाना गंगोह पुलिस द्वारा 4 शातिर अभियुक्तों हसीन बेगम पत्नी गफ्फार निवासी थाना गंगोह, सतीश कुमार निवासी करनाल, जीत सिंह पुत्र मुख्तियार सिंह, जिशान पुत्र नेकी निवासी थाना गंगोह को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। पूरे मामले की जानकारी दी एसपी देहात अतुल शर्मा ने, सुनिए।
थाना गंगोह क्षेत्र में गांव पड़ता है कुंडा, इसी में जो है हमारे वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा जो ये अभियान चलाया जा रहा है स्मैक तस्करों के खिलाफ, इसी में एक थाना गंगोह पुलिस को बहुत बड़ी सफलता मिली है, जिसमें कि हम लोगों ने कुछ तस्कर और एक ये जो बेचने वाली महिला है इसको पकड़ा है। ये महिला के पकड़े जाने पर महिला ने कबूल किया कि जो साथ में तस्कर थे ये इसको स्मैक सप्लाई करते थे और वो यहाँ पर बेचने का काम करती थी। इनके पास से करीब 500 ग्राम स्मैक बरामद हुई है।
सर कहाँ से स्मैक लाते थे, कुछ पता चल पाया है?
ये लोगों ने जो पूछताछ अभी तक चली है तो उससे इन्होंने 2-3 जगह बताई हैं कि ये कब जो इन्होंने कबूल किया है, पर अभी उन सब एंगल्स पे काम किया जा रहा है और उन पे भी आगे कार्रवाई की जाएगी जहाँ जहाँ से भी लाते थे।
सर क्या इन लोगों का पुराना कोई आपराधिक इतिहास है?
नहीं, ये पहले कोई आपराधिक इतिहास नहीं है, पहली बार पकड़े गए हैं।
इसकी बाजार में कीमत कितनी होगी?
इनसे पूछताछ की गई है उस मामले में और जांच चल रही है। ये करीब 12 लाख के रुपए की स्मैक है।
उत्तर प्रदेश में जहरीली शराब से बढ़ रही मौतों के विरोध में कांग्रेसियों ने किया प्रदर्शन। सहारनपुर में महानगर कांग्रेस कार्यालय पर कांग्रेसजन एकत्रित हुए और कांग्रेस जिला अध्यक्ष चौधरी मुजफ्फर अली व महानगर अध्यक्ष वरुण शर्मा की संयुक्त अध्यक्षता में अपनी मांगों के समर्थन में जोरदार नारेबाजी की। आपको बता दें कि इस डिजिटल धरने में सभी जिले के कांग्रेसजन लखनऊ के प्रदेश मुख्यालय से जूम ऐप से जुड़े हुए थे। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि प्रदेश सरकार शराब माफियों पर लगाम लगाने में पूर्णतः नाकाम साबित हो रही है और ये सब प्रदेश सरकार में व्याप्त भ्रष्टाचार की वजह से हो रहा है। उन्होंने प्रदेश सरकार को सभी मोर्चों पर विफल बताया। सहारनपुर राजकीय मेडिकल कॉलेज पिलखनी में कार्यरत पूर्व चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर संजीव के पद से हट जाने व जातिगत आधार पर काम करने की तथा चतुर्थी श्रेणी कर्मचारी से हड़ताल कराने की धमकी के संबंध में गुज्जर महासभा के पदाधिकारी जिलाधिकारी से मिलने पहुंचे और इस मामले में निष्पक्ष जांच कराने की मांग की। देखिए उन्होंने मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान क्या कहा।
हम डीएम साहब से मिलने के लिए आए थे, ज्ञापन देने के लिए आए थे। सहारनपुर जो मेडिकल कॉलेज है, सहारनपुर मेडिकल कॉलेज में जिस तरह की गतिविधि चल रही है उन सब के खिलाफ हमने जांच करवाने के लिए डीएम साहब को एक प्रार्थना पत्र दिया है, जिसमें हमने डॉक्टर संजीव जो कि CMS थे और पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर मरतोलिया के सस्पेंड होने के बाद रातों रात जिस तरह से उन्होंने अपना पद छोड़ा, वो एक संदेह क्रिएट करता है। और जिस तरह से आज जो है डॉक्टर अरविंद जी के खिलाफ जिस तरह से वहाँ पर हमारे जो दूसरे हमारे समाज के जो लड़के काम कर रहे हैं और दूसरे समाजों के भी जो बच्चे काम कर रहे हैं, उन सब का जिस तरह से डरा धमका कर काम करवाया जा रहा है, हड़ताल की बात कही जा रही है, उन सब विषय को लेकर हमने आज डीएम साहब को ज्ञापन दिया है और हमने कहा है कि डॉक्टर संजीव जी के खिलाफ आप जांच कमेटी गठित कीजिए।
अखिल भारतीय हिंदू महासभा के प्रदेश मंत्री गाय की गोकशी को रुकवाने व करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग करने हेतु दंपत्ति के साथ पहुंचे जिलाधिकारी के द्वारा सौंपा ज्ञापन। देखिए क्या है उनकी मांगे।
आज हम यहाँ पर गाय के विषय में आए हैं। इससे पहले भी हम कई बार एसपी साहब को भी अवगत करा चुके हैं, थाने में भी अवगत करा चुके हैं, लेकिन आज तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये हो रहा है कि वो पैसे ले दे के मामला निपटाया जा रहा है और इन्हें दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर किया जा रहा है। हमारी प्रशासन और शासन से मांग है कि वह या तो इस मामले को शांतिपूर्वक निपटा ले। हम सड़कों पर उतरना नहीं चाहते, हम शासन प्रशासन के खिलाफ नहीं होना चाहते। अगर उन्होंने इस तरह की हमारे साथ बर्ताव रखा तो हमें मजबूरन धरना देना पड़ेगा, प्रदर्शन करना पड़ेगा।
कहाँ का मामला है?
ये गांव पटनी का मामला है। इनसे एक आदमी इनके जानने वाला था, इनके मकान बन रहा था, कहने लगा कि मुझे गाय आप दे दीजिए, मैं आपकी गाय वापस कर दूंगा। लेकिन जब ये उसके यहाँ अपनी गाय देखने के लिए गई, वो गाय उन्हें नहीं मिली। वो गाय वह कसाईयों को बेच चुका था।
क्या नाम है?
विवेक सैनी उसका नाम है। और इससे पहले भी वो 50-60 गायें, जैसे कि आवारा गायें घूमती हैं, उन्हें कसाईयों से मिलके लदवा के भेज देता है। और
हिंदू जागरण मंच सहारनपुर महानगर के तत्वाधान में आज घंटाघर गुरुद्वारा परिसर में महानगर योद्धा सनातन धर्म रक्षक वीर शिरोमणि त्याग व संयम की प्रतिमूर्ति बाबा बंदा बहादुर सिंह का बलिदान दिवस मनाया गया। इस अवसर पर हिंदू जागरण मंच की ओर से उनको श्रद्धांजलि स्वरूप अरदास पाठ व लंगर की व्यवस्था की गई। इस अवसर पर उपस्थित जन समुदाय को संबोधित करते हुए प्रांत संपर्क प्रमुख ठाकुर सूर्यकांत सिंह ने कहा कि बाबा बंदा बहादुर सिंह भारतीय इतिहास के स्वर्ण अक्षर हैं। आर्य समाज मंदिर खेड़ा अफगान में आयोजित सर्वधर्म सभा में लोगों ने दी कोरोना महामारी से जान गंवाने वालों को श्रद्धांजलि। आज बुधवार को सुबह 11 बजे आर्य समाज मंदिर खेड़ा अफगान में एकत्रित हुए लोगों ने श्रद्धा भाव से कोरोना वायरस के कारण जान गंवाने वालों को श्रद्धांजलि देकर 2 मिनट का मौन रखा। दैनिक जागरण की इस पहल को सभी ने खूब सराहा भी। सर्वधर्म सभा में वेदभूषण गुप्ता, अमित आर्य, विनय गर्ग, विपिन सैनी, शशिकांत गुप्ता, महेंद्र गुप्ता, ओमपाल, विपिन पाल, दीपेश गुप्ता व अन्य लोग मौजूद रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर भी करें।